नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका जीवन साक्षी रॉट इन में तो कैसे हैं आप सभी उमीद करती हूं कि अच्छे ही होंगे तो जो आप इस स्क्रीन पर फोटू देख रहे हैं आज हमें इनोंने अपना वाइवड़ाटा पहेजा है साधी के लिए इनका नाम सुमन साव हूँ है सुमन जी की उमर 30 साल है इनकी हाइट माच फोट 4 इंच है और ये रहने वाली उत्तरपदेश पिली भीस हैं सुमन जी दूसरी साधी के लिए रिस्ता देख रही हैं पहली साधी में इनके हस्वेंट से इनका तलाख हो गया है और इनके कोई बाल बच्चे बग कर नहीं होते हैं जिस बचसे इनके पती ने नगए चोड़ दिया है तलाख लेलिया इंसे है और तलाख के बाद है अपने वाजी चाहाँ रह रही हैं क्योंकि आनाथ है इनका वहर परीवान में कोई नहीं हैं कर नहीं मात पिता हैं ना ही बेहन भाई है पच्पन से यह कभी इनके साद अच्छा क्या इनकी मावाप छीन लिए busy मोट समय 10 को सुख न Sovi मिल पाया और इनके पती ने फिर दिया ये द्यूसरी साधी कि लिए रिस्ता देख रही हैं और इचाती है किई स्वार इनको एक साह जीवन साधी मिले है कच्छा हमसाफर मिले जो हम हमेशा प्यार दें। हमेशा साथ निवाए। इनको ऐस रिष्ते की दलाख से जिंगे भाल, बचे बगारे, लाव, बदनी खत्म हो गई है। या किसी कारण बस तलाख हो गया हे। तो वो चाहते हैं कि वो न बच्छों को ये अपनाए और एक मा का प्यार दें और इनको भी एक अच्छे पती की तलास है जो हमेशा हर कदम पर इनका साथ दे तो हदे आपको सबन जी का वाई ड़ाटा पसंद है और आप इनसे रिस्ता करना चाहते हैं तो आप इनसे संपर करें और यदि आप गुन का वायर रटा पसंद नहीं है तो आप हमारी वेबसाइट जीवन सा आक्षी रोटिन पर विजिट करें बहाँ पर जाएं बहाँ पर आप गुन के जैसे बहुत से रिस्ते मिल जाएंगे साधी के लिए वेबसाइट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो तुरंत आप वेबसाइट पर जाएं और आपको ऐसी भूसी लड़कियों से साधी के संबने बाचिप करें और यदि आप सुमंजी से रिस्ते कहना चाहते हैं आप हिंदू जाती से हैं आपके उमर 28 से 35 साल के बीच में हैं और आप भी ऐसी ही वदू की तलास कर रहे हैं जो कभी मान नहीं बन सकती है तो आप इनसे संपर करें संपर के लिए जो आप स्क्रीन पर कॉंटेक्ट नमर देख रहे हैं इस पर आप मिस्कॉल करें ताकि हम आपका वायडाटा इन तक पहुचा सकें और यह आप से संपर करके आगे की बात बढ़ाए अगर आपको सुमन जी का वायडाटा पसंद है तो वीडियो को लाइक करें साथिया आप हमारी यूटीब चैनल जीवनसाफची रॉट इन को भी सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं एक नए रिस्ते के साथ थैंक्स पर वाचिंग